हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम वैशाली सिन्हा है और मैं जानती हूँ वीडियो बहुत महीनों बाद आ रही है, बट अब से मैं कंसिस्टेंटली वीडियो डालने की पूरी कोशिश करूँगी। सो, आज हम डिस्कस करेंगे कुछ फैक्ट्स और क्वेश्चन जो FORENSIC SCIENCE से रिलेटेड होंगे। सो लेट्स स्टार्ट। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि ऑक्सीजन बैलेंस क्या होता है। सी, ये जो क्वेश्चन है इसका ये आंसर होगा कि जो ऑक्सीजन बैलेंस होता है उसका फॉर्मूला होता है mass of oxygen released divided by mass of explosive. ये इसीलिए कैलकुलेट किया जाता है ताकि हम उस एक्सप्लोजन डिवाइस की पावर को जान सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि सेकेंडरी एक्सप्लोजिव को हम और क्या-क्या नाम से जानते हैं। तो इसका आंसर है मॉलिक्यूलर और नॉन इनिशिएटिंग, क्योंकि जब हम अगर बात करें नॉन इनिशिएटिंग की तो इसे एक स्ट्रॉन्ग इम्पल्स की ज़रूरत होती है फॉर इट्स इनिशिएशन, मतलब डेटोनेट होने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि हम किसे एज अ टिंडर यूज़ करते हैं पायरोटेक्निक्स में। तो टिंडर मतलब होता है कि ड्राई फ्लेमेबल मटेरियल, तो इसका आंसर होगा सल्फर। अब हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो वो है कि फाउलर सोल्यूशन क्या होता है। तो फाउलर सोल्यूशन जो होता है वह होता है वन परसेंट आर्सेनिक ट्राइऑक्साइड। इसे वर्ल्ड वार, अ, टू के टाइम में जनरली यूज़ किया जाता था सिफिलिस के ट्रीटमेंट के लिए। अब हम बात करते हैं कुवियर्स प्रिंसिपल के बारे में। तो कुवियर प्रिंसिपल क्या होता है कि इसे जॉर्ज कुवियर्स ने दिया था और कुवियर के इस प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग, अम, हम ये कर सकते हैं कि हमें एविडेंस को माइक्रो से लेके मैक्रो लेवल तक एनालाइज करना चाहिए। जो आप क्वेश्चन स्क्रीन पे देख रहे हैं ये क्वेश्चन आप सभी के लिए एक होमवर्क है और आप इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे और इसका जो मैं आंसर है वो आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगी। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड।